ने विभक्ति का प्रयोग। ने विभक्ति का प्रयोग कैसे किया जाता है, इस बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। वाक्य शुद्धि अर्थात करेक्शन में करेक्शन में हमें इसका ज़रूरत पड़ता है। इंग्लिश ग्रामर में आप लोग ने पढ़ा है ट्रांजिटिव वर्ब और इंट्रांजिटिव वर्ब। हिंदी में इसको सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया कहा जाता है। आप लोग को पता है कि ये जो अकर्मक क्रिया होता है, इसमें ऑब्जेक्ट नहीं होता। हम लोग एक वाक्य के ज़रिए समझते हैं, जैसे विकास किल्ड द टाइगर, है ना। अभी देखिए, इसको हम तीन भाग करते हैं। तो आप लोग क्या कहते हैं, इंग्लिश में इसको सब्जेक्ट कहते हैं और इसको वर्ब वर्ब कहते हैं। इसको आप लोग क्या कहते हैं, ऑब्जेक्ट कहते हैं, है ना। अभी देखिए, ये जो सब्जेक्ट है इसको हिंदी में क्या कहते हैं, इसको कर्ता कहते हैं। काम करने वाला ये है ना। तो क्या है कि इसको हिंदी में क्रिया कहते हैं और इसको हिंदी में क्या कहते हैं, कर्म कहते हैं। तो देखिए, यहाँ पर एक बात ध्यान देने योग्य है, जैसे कि अब अगर हम लोग इसको हिंदी में लिखें तो हम लोग को लिखना पड़ेगा विकास ने बाघ को मारा। यहाँ देखिए, यहाँ इंग्लिश के मुताबिक ये सब्जेक्ट के जगह में सब्जेक्ट है, लेकिन यहाँ कुछ परिवर्तन दिखाई दे रहा है। जैसे यहाँ पर तो क्या है कि द टाइगर जो बाघ था वो बाघ यहाँ आ गया, तो क्या हो गया, तो ये ऑब्जेक्ट यानी कि कर्म हिंदी में वाक्य के बीच में रहता है। और क्या होता है, ये जो वर्ब जो क्रिया है, जैसे किल्ड मारने वाला जो काम है वो लास्ट में चला जाता है। तो हिंदी में वाक्य किस तरह लिखा जाता है, कर्ता, कर्म और क्रिया इस तरह लिखा जाता है। ये ने लेकिन क्या है, ये एक विभक्ति है। अब हम दूसरे वाक्य के जरिए समझते हैं ताकि हम लोग को समझने में और भी आसान हो। पूजा ने खाना खाया। यहाँ देखिए, ये क्या है कि ये कर्ता, ये कर्म और ये क्रिया। क्रिया क्या हो रहा है? क्रिया करता है पूजा, ये तो लड़की है ना, फिर भी यहाँ हो रहा है खाया, जैसे लड़के का जैसा हो रहा है। ये क्यों हो रहा है? हम लोग यही बात समझने वाले हैं। ये हो रहा है ये ने विभक्ति के कारण। लेकिन एक बात है, अब ये ने विभक्ति के प्रयोग के बारे में समझने के लिए हम लोग को पहले एक बार क्लास नाइन में जाना पड़ेगा। क्लास नाइन में हमने पढ़ा था कारक, और हमें पता चला था कि कारक के चिन्हों को चिन्हों को क्या कहते हैं? विभक्ति कहते हैं। विभक्ति कहते हैं। कारक के चिन्ह कौन से हैं? तो ये कर्ता ने कर्म को करण से, है ना, तो ये कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, इनके जो चिन्ह सिंबल, तो ये ने को से है ना, तो इस तरह और भी हैं। तो आप लोग को ये क्लास नाइन का जो चैप्टर है कारक, वो एक बार याद करना ज़रूरी है, आप लोग पढ़ लीजिएगा, तब आप लोग को क्या होगा, ये ने विभक्ति के प्रयोग के बारे में समझने में आसान होगा। तो अगले क्लास में मैं ने विभक्ति के प्रयोग के बारे में क्लियर कर देने वाला हूँ। लेकिन एक बात आप लोग याद रखना, ये सब आप लोग के लिए सेवा बोर्ड के क्लास टेन के बच्चों के लिए वेरी वेरी इम्पोर्टेंट है।